हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ।
सबसे पहले हम चावल सोक कर लेते हैं पानी में 15 से 20 मिनट के लिए। कोई भी रेगुलर आप पुराना चावल ले सकते हैं, बासमती लॉन्ग ग्रेन या शॉर्ट ग्रेन। इसे 20 मिनट के लिए एक तरफ रख देते हैं। इसके बाद यहाँ कुछ सब्जियाँ हैं जैसे गाजर, बीन्स, लहसुन, प्याज, मिर्च और शिमला मिर्च। इन्हें हमें काफ़ी अच्छी तरीके से बारीक करके काट लेना है। तो चलिए इसके साथ ही साथ पानी मैंने यहाँ रखा हुआ था एक बर्तन में एक लीटर के लगभग चावल उबालने के लिए। तो जब पानी हमारा अच्छी तरीके से उबलने लगेगा तो हम इसमें चावल डाल देंगे और जैसे नॉर्मल हम चावल उबालते हैं बिल्कुल वैसे ही चावलों को अच्छी तरह से पका लेते हैं। उबलते हुए पानी में और सोख किए हुए चावल जब हम उबालेंगे तो ये बहुत ही खिले खिले उबलते हैं। तो देखिए चावल अभी पक चुके हैं तो हम गैस को बंद कर देंगे और छन्नी से पानी को छान करके एक तरफ निकाल देंगे और चावल यहाँ पर हमारे उबल कर तैयार हो चुके हैं तो इन्हें एक तरफ रख देते हैं। सब्जियाँ देखिए कुछ इस तरह से एकदम बारीक काटनी है। देखिए लाल मिर्च मैंने यहाँ ताज़ा ली है, अगर आपके पास लाल मिर्च नहीं है तो आप हरी मिर्च ले सकते हैं। लहसुन काफ़ी सारा लेना है। अब यहाँ पर एक से डेढ़ टेबल स्पून के लगभग एक कढ़ाई में हम तेल डालेंगे। तेल को काफ़ी अच्छी तरह से गर्म करना है स्मोकिंग पॉइंट तक, यानी कि जब धुआं छोड़ने लगे, और कुछ इस तरह से कढ़ाई को हिलाते हुए तेल से इसे ग्रीस कर लीजिए। इस तरह से चिपकेगा नहीं कुछ भी बाद में। जब तेल अच्छी तरह गर्म हो जाए तो इसमें मिर्च और लहसुन डाल दीजिए। तो आप देख पा रहे होंगे मैंने लहसुन और मिर्च दोनों अच्छी खासी क्वांटिटी में डाला है, क्योंकि इसे मैं थोड़ा सुपर हॉट बनाना चाहती हूँ, यानी काफ़ी तीखा बनाना चाहती हूँ। और इस तरह लहसुन को मैं काफ़ी अच्छी तरह से पकाऊंगी जब तक ये बढ़िया ब्राउन नहीं हो जाता है। ऐसा करने से तेल में बहुत ही और डिश में स्ट्रॉन्ग फ्लेवर आएगा लहसुन को, गार्लिक का, जो कि हमें चाहिए। अब हम इसमें डाल देंगे फ्रेंच बीन्स, यानी बीन्स को हमने बारीक काट करके रखा हुआ है। तो एक चौथाई कप के लगभग हम इसे डाल देंगे। सब्जियां आप अपनी पसंद के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, या फिर अगर आपको जो सब्जी नहीं पसंद है उसे ना डालें। इसके बाद हम इसमें प्याज डाल देंगे। प्याज को अब ज़्यादा नहीं पकाना है, प्याज हमने ज़्यादा लिया भी नहीं है यहाँ पर, यानी किसी भी चीज़ को ज़्यादा नहीं पकाना है। लहसुन और पहले जो हमने मिर्च डाली थी उसको छोड़ करके बाद में जो हम सब्जियाँ डाल रहे हैं, ये गाजर, बीन्स, प्याज और शिमला मिर्च वगैरह, इसे हमें क्रंची रखना है। तो इसलिए क्रंची रखने के लिए हम क्या करेंगे, सब्जियां डालने के बाद हाई फ्लेम पर ही इन्हें मिक्स करेंगे और इसके तुरंत बाद ही हम इसमें डाल देंगे एक छोटी चम्मच वाइट विनेगर, यानी सफ़ेद वाला सिरका। इससे एक थोड़ा टैंगीनेस मिलेगा हमारी डिश को। इसके साथ ही साथ सब्जियों का कलर बरकरार रहेगा, सब्जियां जल्दी से पक जाएंगी लेकिन क्रंची रहेंगी।
नमक कभी भी ना डालें, जब भी कोई इस तरह की चाइनीज़ कुकिंग करें, नमक डालने से सब्ज़ियाँ अपना पानी रिलीज़ कर देती हैं और कलर चेंज हो जाता है और इनका क्रंच चला जाता है। सब्ज़ियाँ काफ़ी अच्छे से अभी पक गई हैं तो हम इसमें चार अंडे डाल देंगे क्योंकि हम बना रहे हैं egg fried rice street style तो यहाँ एग तो डालेंगे ही, लेकिन अगर आप एग नहीं पसंद करते हैं तो एग का ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पर स्किप कर दीजिए, यानी कि ये वाला स्टेप जो है वो छोड़ दीजिए। इसके बाद पूरा स्टेप यानी पूरा प्रोसेस ऐसे ही फॉलो कीजिए perfect street style egg fried rice बनाने के लिए। चार अंडे मैंने यहाँ पर ले लिए हैं। गैस की फ्लेम को अब मैं धीमा कर लूँगी। जब तक मैं अंडे मिक्स करूँगी तब तक गैस को धीमा ही रखूँगी और अब इन्हें काफ़ी अच्छी तरीके से हमें अंडे कुक करने हैं, यानी पकाने हैं सब्जियों के साथ में। तो जो लग जाएगा साइड में, इसीलिए हमें धीमा करना है गैस को। अगर तेज़ रखेंगे तो जलने लगेगा। इसी के साथ साथ एक टीस्पून हमने यहाँ पर डाला है ताज़ा कुटा हुआ काली मिर्च का पाउडर। ये और भी बढ़िया तीखापन देगा। अंडे अच्छे तरीके से कुक हो चुके हैं तो अब हमने जो चावल उबाल करके रखे थे वो हम चावल इसमें डाल देंगे। चावल डाल देने के बाद में हम डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार और इसके साथ ही साथ हम डालेंगे दो टीस्पून लाइट सोया सॉस। अगर डार्क सोया सॉस है तो उसे एक चम्मच ही डालिएगा या फिर पानी में थोड़ा सा मिला लीजिएगा एक चम्मच पानी के साथ में। और अब हम इसे हाई फ्लेम पर मिक्स करेंगे। जैसे कि चाइनीज़ कुकिंग हमेशा हाई फ्लेम पर होती है, इसलिए हम इसे भी हाई फ्लेम रखते हुए, इसीलिए आपको कढ़ाई लेनी है, यानी कि कोई वोक लेनी होती है जिसका ऐसा बर्तन जिसका मुंह काफ़ी चौड़ा हो, थोड़ा बड़ा हो। अब हम इसे बस जेंटली मिक्स करते रहेंगे, ध्यान देंगे कि चावल हमारे ज़्यादा टूट ना जाए। साथ ही साथ अंडे के जो चंक्स हैं वो भी थोड़े से बने रहें, जिससे कि हमारे मुंह में बाइट आ सके। अगर आपको लगता है आपकी डिश अभी कम तीखी बनी है तो आप यहाँ पर थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर या काली मिर्च का पाउडर ऐड कर सकते हैं। अब इसे आप एक से डेढ़ मिनट के लिए अच्छी तरह से बराबर चलाते हुए मिक्स कर लीजिए। देखिए बढ़िया एकदम बहुत ही गर्म है, धुआं निकल रहा है, बहुत अच्छे से ये फ्राई हो रहा है, मिक्स हो रहा है। तो जब ये अच्छी तरह से एक से डेढ़ मिनट के लिए आप मिक्स कर लेंगे, सारी चीज़ें चेक कर लीजिए, नमक मिर्च वगैरह बैलेंस है, तो बस गैस की फ्लेम को बंद कर देना है और आपके जो टेस्टी egg rice है स्ट्रीट स्टाइल में वो तैयार हैं। जब भी आपका कुछ खाने का मन करे और ज़्यादा कुछ बनाना ना चाहें तो इस तरह से ये टेस्टी खाना बना सकते हैं, जो कि काफ़ी हेल्दी भी है और बहुत टेस्टी है।
इस तरह से बनाना egg rice. तो जो वेजिटेरियन है यानी एग नहीं खाते उनके लिए मैंने बता दिया है कि वो एग ना डालें और बाकी की रेसिपी ऐसे ही फॉलो करें। उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी दोस्तों। प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत।